हेलो, इस वीडियो में WhereTheMindIsWithoutFear इस पोएम की समरी रीड करते हैं और साथ ही उसके हिंदी मीनिंग भी समझते हैं। WhereTheMindIsWithoutFear is a prayer to God. ये जो पोएम है ये एक प्रेयर है, एक प्रार्थना है जो गॉड से की गई है। The poet prays to God to convert his nation into heaven of freedom, free of all ills. जो पोएट है वो गॉड से ये प्रे करता है, ये प्रार्थना करता है कि उसके राष्ट्र को, उसके देश को ऐसी जन्नत में बदल दिया जाए जो आज़ादी की जन्नत है, जो सारी बुराइयों से दूर हो। The poem was written by Tagore during the time when India was under British rule. ये जो पोएम है ये रविंद्रनाथ टैगोर जी द्वारा लिखी गई थी, जबकि जो इंडिया था वो ब्रिटिश रूल के अंडर था। The poet wants his countrymen to awake and enjoy a life of full of dignity and honour. जो पोएट है, जो कवि हैं, वो ये चाहते हैं अपने देशवासियों से कि वो जागें, उनके अंदर जागरूकता आए और साथ ही वो ज़िंदगी को पूरे सम्मान के साथ और इज्जत के साथ जिएं। The poet truly begs and prays to God that each individual is allowed to raise his head high. वो वाकई में ये गॉड से प्रार्थना करते हैं कि हर व्यक्ति इज्जत से सर उठाकर जी सके। He prays to God for the people of his nation to be fearless and courteous and for access to education for everyone. साथ ही वो गॉड से ये भी प्रार्थना करते हैं कि उनका जो नेशन है उसमें जो भी लोग रहते हैं वो निडर हों और साथ ही विनम्र भी हों और एजुकेशन हर किसी को मिले। There should be fearless atmosphere and the country should be place where knowledge is available to everyone equally and without discrimination. वो चाहते हैं कि इसी तरह का एटमॉस्फेयर हो, ऐसा ही वातावरण हो उनके देश में और साथ ही ऐसा भी हो कि जो नॉलेज है, जो शिक्षा है, वो सबको बिना किसी भेदभाव के मिले। He wants India to progress as a consequence of people's hard work. वो चाहते हैं कि इंडिया तरक्की करे लोगों की जो मेहनत है उसके परिणाम स्वरूप, मतलब लोग इतनी मेहनत करें कि इंडिया जो है वो खूब आगे बढ़े, विकास करे। Their words, actions and ideas should all be clear. उनके शब्द, उनके कर्म और उनके विचार बिल्कुल साफ हों। He wishes for the people to be honest, open minded and hard working. वो चाहता है कि लोग जो हैं वो ईमानदार हों, खुले विचारों के और साथ ही बहुत मेहनती भी हों। The country will move above superstitions and illogical ideas. जो देश है वो अंधविश्वासों से ऊपर उठे। The poet wishes for peace and prosperity among his countrymen. जो पोएट है वो चाहता है कि उनके जो देश के लोग हैं उनमें शांति और समृद्धि आए। As a result the poet prays to God to awaken his nation. और इसके परिणाम स्वरूप जो पोएट है वो गॉड से ये प्रे करते हैं कि उनके नेशन में जागृति आ जाए, उनके देश के लोगों में जागृति आ जाए। He prays to assist his people in transforming his country into a heaven of freedom. साथ ही वो ये भी गॉड से प्रे करते हैं कि लोगों को एक सही दिशा दिखाएं ताकि वो अपने देश को आज़ादी की जन्नत में बदल पाएँ।
तो चलिए इस पोएम में जो POETIC DEVICES यूज़ हुए हैं उनके बारे में भी जान लेते हैं। अब आपको पता ही है कि एग्ज़ाम पैटर्न चेंज हुआ है, तो इस तरह के POETIC DEVICES को जानना, फिगर ऑफ स्पीचेस को जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उससे रिलेटेड भी क्वेश्चंस आ सकते हैं एग्ज़ाम में। तो फर्स्ट देखते हैं यहाँ पर क्या यूज़ हुआ है। Metaphor यूज़ हुआ है। Metaphor compares two different things. Metaphors directly state a comparison, they make a statement, something is something else. जो Metaphors होते हैं वो हमेशा दो डिफरेंट चीज़ों को कंपेयर करते हैं, उनकी तुलना करते हैं और ये एक स्टेटमेंट देते हैं कि हाँ ये चीज़ दूसरी चीज़ है। There are various examples of metaphors in this poem, और इस पोएम में बहुत सारे एग्जाम्पल Metaphors के यूज़ हुए हैं। वो एग्जाम्पल्स देखते हैं। Narrow domestic walls refers to various barriers, कि इसका यूज़ किया गया है बहुत सारे बैरियर्स के लिए। Clear stream of reason refers to a mind which is always guided by reason rather than superstitions, कि इसका यूज़ हुआ है ऐसी सोच के लिए जो कि तर्क पर आधारित हो, ना कि अंधविश्वासों पर। डियररी डेजर्ट सिंबलाइजेस सुपरस्टिशंस, कि डियररी डेजर्ट किसको, अ, किसका प्रतीक है? अंधविश्वासों का। दूसरा अगर हम देखें यहाँ पे Alliteration की बात करें तो वो क्या होता है? Repetition of consonant sounds in two और मोर नेबरिंग वर्ड्स और सिलेबल्स, कि जहाँ पर आसपास के दो शब्दों में सेम कॉन्सोनेंट साउंड यूज़ होती है तो उसे Alliteration कहते हैं। अब यहाँ पर इसके एग्जाम्पल देखें तो हेड इज हेल्ड हाई, अगर आप यहाँ देखेंगे तो एच रिपीट हो रहा है। Not been broken, B repeat हो रहा है। Striving stretches, dreary desert sand of dead habit. Third अगर हम देखें तो यहाँ पर क्या यूज़ हुआ है? Symbolism. The poet uses various symbols in the poem, तो बहुत सारे सिम्बल्स उन्होंने यूज़ करे हैं, जैसे depth of truth, narrow domestic walls, clear stream of reason, haven of freedom. अब इसके साथ ही मैं आपको कुछ खास वर्ड्स और उनके मीनिंग बता देती हूँ। Important words from the passage. अगर हम बात करें फ्रेगमेंट्स तो उसका मीनिंग होता है पीसेस, टुकड़े। डोमेस्टिक रिलेटेड विद फैमिली, जो कि घरेलू चीज़ हो। Tireless, striving, continuous efforts and struggle, लगातार चलने वाली कोशिशें। डियररी मतलब डल, जो बिल्कुल सूख गया। Dead habit, old traditions, rituals and customs that are harmful, पुरानी चली आ रही, अ, रीति रिवाज जो कि नुकसानदेह हैं। नेक्स्ट यहाँ पर है एवर वाइडनिंग, मतलब for ever broadening one's outlook, कि किसी का दृष्टिकोण हमेशा के लिए बदल देना और उसका विस्तार कर देना। आई होप ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल रहा होगा, तो इसको लाइक ज़रूर कर दीजिए और चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए।